गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जैसे कि बेटा टेंस की वीडियो चल रही थी टेंस की वीडियो में हम पास्ट टेंस कर रहे थे। पास्ट टेंस के हमने दो पार्ट कर लिए पास्ट इंडेफिनेट और पास्ट कॉन्टिन्यूस आज हम पास्ट टेंस का थर्ड पार्ट करेंगे past perfect Tense जिसमें सबसे पहले हम करेंगे पहचान। पास्ट परफेक्ट की पहचान होती है चुका था, चुकी थी, चुके थे। जैसे वह खाना खा चुका था, वह खाना खा चुकी थी, वे खाना खा चुके थे। जिसके भी लास्ट में चुका था, चुकी थी या चुके थे, ये आते हैं, वो कौन सा टेंस हो जाता है? Past perfect Tense. ठीक है? सेकंड है इसका रूल। इसका रूल है subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। जब भी सब्जेक्ट सिंगुलर हो, जैसे ही, she, it, name, तो आपने क्या करना है? हेड लगा के वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। ऐसी है अगर सब्जेक्ट हमारा प्लूरल हो, जैसे आई, दे, यू, वी, ये हो तो हमने क्या फिल करना है? हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। सिंगुलर और प्लूरल दोनों में ही हमने क्या करना है? पास्ट परफेक्ट में हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म फिल करनी है। ठीक है, सिंपल है बहुत। एग्जाम्पल के लिए देखो, सबसे पहले हम सिंगुलर के एग्जाम्पल देखेंगे। She dash wash clothes, तो आपने सब्जेक्ट क्या है आपका? सिंगुलर she, तो आपने क्या करना है फिर? She had washed cloth, यानी कि हेड और वर्ब की थर्ड फॉर्म फिल करनी है, तो क्या बन जाएगा? She had washed cloth. ऐसी है, नेम है किसी का Ram, Ram dash go to park, तो यहाँ पे क्या फिल करना है? सिंगुलर है, Ram had gone to park, यहाँ पे हैड गोन आया, हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है, ये सिंगुलर है। ठीक है, ऐसी है आपका प्लूरल का example, we dash eat our lunch, तो आपने यहाँ पे सिंगुलर प्लूरल है, सॉरी प्लूरल है यहाँ पे सब्जेक्ट, तो यहाँ पे क्या आएगा? We had eaten our lunch, यानी कि वी के साथ हेड और थर्ड फॉर्म लगाइए। ठीक है, ऐसी है दे ड्रिंक वाटर, दे भी क्या है? प्लूरल है, प्लूरल के साथ भी आपने क्या करना है? They had drunk water, तो ये हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गई। सिंपल सा है ये, सिंगुलर और प्लूरल जब भी आपका सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, आपने past perfect Tense fill करते टाइम आपने क्या करना है? हेड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म फिल करनी है। ओके, अब इसका पास्ट परफेक्ट का हम नेगेटिव टेंस देखेंगे। बहुत इजी है। जैसे पास्ट परफेक्ट का सिंपल रूल था आपका subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म, तो आपने इसका नेगेटिव रूल में क्या ऐड करना है, सिर्फ नोट ऐड करना है, बाकी सारा रूल सेम होएगा। जैसे नेगेटिव रूल देखो, subject plus verb, sorry subject plus had not plus verb की third form plus object. Simple सा है, ये हैड नोट आएगा यहाँ पे बस, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए देखो सिंगुलर का, he dash go to Delhi, तो यहाँ पे नेगेटिव फिल करना है आपने, past perfect नेगेटिव फिल करना है, he had not gone to Delhi, ठीक है। ऐसी है प्लूरल का example, they dash eat food, तो यहाँ पे क्या आएगा, they had not eaten food. Negative tense fill, fill करना है आपने, they had not eaten food. तो इस तरह से past perfect का नेगेटिव टेंस क्या है, subject plus had, sorry subject plus had not plus verb की थर्ड फॉर्म, ये है इसका नेगेटिव रूल। तो ये था आपका past perfect Tense, ठीक है। past perfect Tense बहुत इजी है, आपने इस तरह से इसका रूल लर्न करना है, सब्जेक्ट हैड प्लस वर्ब की third form plus object, okay.